उधारण एक, आर्टेक्स इकाई लंबाई का एक रिखाखन एबी है, जिसे दो बराबर भागों में बाटना है तब आप यह कैसे बताएंगे कि इसके प्रत्य भाग की लंबाई कितनी है हल माना यह गये रिखाखन एबी पर सी कोई बिंदू है जो एबी को दो बराबर भागों में बाटती है इसे हम इस रूप में लिख सकते हैं एबी बराबर एसी धन बीसी अब चूकि सी रिखाखन एबी को दो बराबर भागों में बाटता है अताहां एसी बराबर बीसी इसी लिए एबी को हम लिख सकते हैं एसी धन बीसी के स्थान पर फिर से हम पुना इसे एसी लिखेंगे अब हमारे पास एबी की कुल लंबाई जो है वहाँ दी है आर्टेक्स यह लंबाई जो है हमारी आर्टेक्स इकाई है तब हम एबी के स्थान पर आर्टेक्स लिखेंगे बराबर एसी का एसी से जोड़ने पर योग करने पर हमें प्राप्त होंगा दो एसी या एसी बराबर आठ एक्स बटा दो यह जो दो है दो एसी का पक्षानतर होके यह आठ एक्स के नीचे बटा बटा दो हो जाएंगा या हम एसी को लिख सकते हैं दो गुणित चार एक्स बटा दो यहां दो और दो कट जाएंगा तब हमें एसी बराबर चार एक्स प्राप्त होंगा इस तरह से AC की लंबाई हमें 4X मिली अर्थात रेखाखन के दोनों बराबर भागों की लंबाई 4X सीकाई और 4X सीकाई होगी अता AC बराबर 4X है अधिक पद वाले बहुपदों में भाग कई पद वाले बहुपद को एक पदी बहुपद से भाग करने में हम हर पद को अलग-अलग कर सकते हैं चलिए इसे एक उधारन से समझते हैं इसके लिए हम एक प्रश्न लेते हैं कि बहुपद 18X का वर्ग धन 9X को गुणन खंडन करते हुए 3X से भाग दीजिए तो 18X वर्ग धन 9X को 3X से भाग देने के लिए हम इसे लिखेंगे 18X का वर्ग धन 9X पूरे के बटे 3X अब हम प्रत्यक पत का गुणन खंडन करेंगे तो 18X का वर्ग का गुणन खंड कौन कौन से हो सकते हैं इसे लिख सकते हैं 9 गुणित 2 गुणित X गुणित X क्योंकि X का वर्ग है धन 9 गुणित X और पूरे के बटे में हम इसे लिखेंगे 3 गुणित X अब हम देखेंगे कि इस अंश पत में क्या उभैनिश निकाला जा सकता है तो आप देखेंगे दोनों पतों में 9 और X है तो हम यहां से क्या उभैनिश ले सकते हैं 9 गुणित X यह उभैनिश्ट ले लेंगे तो हमारे पास प्रथम पद में क्या बचेगा 2 गुणित X धन क्योंकि 9 गुणित X उभैनिश्ट हो चुका है तो यहां लिखेंगे 1 और बटे में 3 गुणित X या इसे लिख सकते हैं 9X 2X धन 1 और बटे 3X चलिए आगे हल करते हैं हमें प्राप्त हुआ था पद 9X कोश्टक में 2X धन 1 और पूरे के बटे 3X इसे हल करने पर हम देखते हैं कि यहां 3X का 3 गुणा 9X होता है तो हम इसे लिख सकते हैं 3 और कोश्टक में हमारे पास बचेगा 2X धन 1 इस प्रकार इसे पुना हल करने पर मिलेगा 6X धन 3 एकम 3 इस प्रकार हमने 18X का वर्ग धन 9X को 3X से भाग दिया और हमें प्राप्त हुआ है 6X धन 3 इस प्रकार इसका हल हुआ चलिए हम एक और उधारन करके देखते हैं इसके लिए पुना एक प्रश लेते हैं बहुपद 4X की घाद 4 धन 12X की घाद 3 धन 8X का वर्ग का गुडन खंडन करते हुए 4X के वर्ग से भाग दीजिए तो पुना इसको भाग देने के लिए हम इसे किस प्रकार लिखेंगे हम लिखेंगे 4X की घाद 4 धन 12X की घाद 3 धन 8X का वर्ग पूरे के बटे 4X का वर्ग हम हर पत का गुडन खंडन करेंगे और चुकि हमारे पास हर में X की घाद 2 है तो इस बात का ध्यान रखते हुए हम गुडन खंडन करेंगे और लिखेंगे 4 गुणित X का वर्ग गुणित X का वर्ग हर में हमारे पास 4 भी है धन इसे किस प्रकार लिख सकते हैं 3 गुणित 4 गुणित X का वर्ग और फिर हमारे पास क्यूंकि X की घाद 3 है तो बचेगा गुणित X धन 8X का वर्ग इसे किस प्रका लिख सकते हैं दो गुणी चार और साथ में एक्स का वर्ग पूरे के बटे में चार एक्स का वर्ग अब देखते हैं कि प्रत्येक पद में क्या उभैनिश निकाला जा सकता है प्रत्येक पद से तो आप देखेंगे कि 4 और X का वर्ग ये प्रत्थम पद में भी है पुना दूसरे पद में 4 और X का वर्ग और तीसरे पद में भी 4 और X का वर्ग हम देख रहे हैं तो हम उभेनिश ले सकते हैं 4 X का वर्ग और कोश्टक में प्रत्थम पद में बचेगा X का वर्ग धन द्विती पद में बचेगा 3X धन और यहाँ पर द्विती पद में बचेगा 2 पूरे के बटे 4X का वर्ग अब जब हम इसे हल करेंगे तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर इसको गुड़न खंड़न रूप में लिखा हुआ है 4X का वर्ग कोश्टक में X का वर्ग धन 3 एक्स धन 2 और बटे में है 4X का वर्ग तो हल करने पर हमें प्राप्त होगा X का वर्ग धन 3 एक्स धन 2 इस प्रकार यह प्रश्न हल हुआ